नमस्कार दोस्तों दोस्तों b.ed vs btc की जो सुनवाई supreme court में चल रही थी, यानी आपको पता होगा कि 10 January से इसकी सुनवाई शुरू हो गई थी और 10 January को भी प्रॉपर बहस चली थी, जिसमें आपने देखा होगा कि b.ed वालों का पक्ष रखा गया था, फिर 11 January को btc वालों का पक्ष सुना गया और आज जो है दोनों पक्षों के बारे में बहुत काफी बहस हुई और काफी नतीजा मतलब ऐसा रहा कि कोई कहीं ये नहीं दिखता रहा कि कौन सा पक्ष मजबूत है कौन सा पक्ष कमजोर है, क्योंकि हर समय पे जब भी जिस पक्ष का वकील जो है अपनी अपना पक्ष रखने पे आ रहा था तो वो अपनी एक अच्छे खासे एविडेंस के साथ, अच्छे खासे मतलब मुद्दों के साथ वहां पर अपनी बातें रखा है, तो जिसकी वजह से मामला जो है कुछ ऐसा नहीं कह सकते हैं कि मतलब कि इसी तरफ गया या उस तरफ गया, लेकिन फाइनली अगर बात की जाए तो सुनवाई समाप्त हो चुकी है और अब यानी फ्राइडे को जो फाइनल सबमिशन है वो बोल दिया गया है कि मतलब सुनवाई खत्म हो गई है और ये भी फाइनल वगैरह कर दिया गया है। मतलब आप ये समझ लीजिए कि अब आपके सामने बहुत ही जल्द इसका फैसला आने वाला है, जो कि आने वाले हफ्ते में आपको पता चल जाएगा कि अब इसका फैसला क्या है। क्यों? क्योंकि लगभग लगभग ऑर्डर जो है वह रिजर्व कर लिया गया है, ठीक है। और अगर हम बात करें कि क्या हो सकता है, इसका निष्कर्ष क्या हो सकता है, उसके बारे में अगर हम बात करने की कोशिश करें तो देखिए इसके बारे में ना हम बता सकते हैं कुछ, ना आप बता सकते हैं। इवन जो supreme court में जो वकील जिस पक्ष में होंगे उनको भी अभी ये नहीं पता होगा कि आखिर ऑर्डर रिजर्व क्या हुआ है, है ना, या जो जज हैं उनके मन में क्या चल रहा है या वो क्या ऑर्डर लेके आते हैं। बस बात यही पर है कि जो भी ऑर्डर आए उससे सभी बच्चों बच्चों का जो हित है वह उसमें शामिल रहे, किसी का भी अहित ना हो, ठीक है। जिसको जिसका जो अधिकार है वो उसको मिले, यानी ऐसा ना हो कि भाई की किसी को कोई कमी हो गई या कोई ऐसा हो जाए, मतलब कुछ भी ऐसा ना हो, कोई एक ऐसा रास्ता हम ये आशा करते हैं कि जो हमारे जज साहब हैं वो कुछ ऐसा फैसला निकाल के ले आए जिससे सभी बच्चों का हित जो है उसमें बरकरार रहे, किसी को हानि ना पहुंचे, ठीक है। और आप लोग के हिसाब से जो दो दिन तीन दिन जो प्रॉपर जो बहस चली है, आप लोग के हिसाब से, आप लोग भी अगर प्रॉपर नजर बना के रखें तो आप लोग के हिसाब से क्या लगता है आप लोगों को कि फैसला क्या आ सकता है या क्या ऐसा फैसला आए जो सबसे ज्यादा बेहतरीन हो और जिसकी आशा आप लोग कर सकते हैं या आप आस लगा के बैठे हुए हैं, ठीक है। तो लेकिन ये चीज जरूर सोचिएगा कि सभी के हित के बारे में सोच के तब ये डिसीजन लीजिएगा, यानी खुद के बारे में भी, सामने वाले के बारे में भी, हर चीज के बारे में कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। बाकी जो सुनवाई है ये आप मान के चलिए कि फाइनल हो चुकी है, ठीक है। अब इसके बारे में अब कोई और सुनवाई नहीं होगी, ठीक है। अब इसके बारे में अब सीधे सीधे जो भी होगा वो आपको फैसले के माध्यम से आपको अपडेट मिलेगी कि इसका निष्कर्ष क्या निकला, जिस पर पूरे भारत के सभी छात्र जो भी b.ed या डीएलएड के छात्र हैं, btc के छात्र हैं, वो सभी नजर बनाए हुए हैं। हर राज्य केंद्रीय विद्यालय, इवन जो अभी केंद्रीय विद्यालय की जो वैकेंसी आई हुई थी जिसमें b.ed वाले बच्चे भी फॉर्म भरे हैं, तो उनके लिए भी ये बहुत बड़ा मतलब एक एक कह सकते हैं ना कि दुविधा का विषय है, द्वंद्व का विषय है कि वो लोग भी आशा भरी निगाहों से देख रहे हैं, क्योंकि काफी अच्छे ऐसे बच्चे हैं जो मतलब तैयारी तो कर रहे हैं लेकिन आधा दिमाग उनका इस चीज पे लगा हुआ है कि पढ़े और पता चला कि बीएड को बाहर कर दिया गया तो क्या होगा, ठीक है। तो इन सभी चीजों की दुविधा आपको जल्द ही जल्द यानी नेक्स्ट वीक में आप ये मान सकते हैं कि जब फैसला आएगा वे आपको समझ में आ जाएगा कि क्या होने वाला है, उस हिसाब से आगे बात करेंगे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही बता, बताता हूं। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहा है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे नोटिफिकेशन की जो इश्यूज हैं वो ना आए, क्योंकि बहुत बच्चे शिकायत करते हैं नोटिफिकेशन नहीं आता है। अपने मित्रों तक जरूर शेयर कर दीजिए। बाकी कोई बात हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, अपना पक्ष जरूर रखिएगा। बाकी मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए सभी बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।